tasty food point में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्वाति और आज मैं आपके साथ Rose Apple fruit juice की रेसिपी शेयर करने वाली हूं। Rose Apple फ्रूट गर्मी के दिनों में आता है और इसे बहुत सारे नामों से जाना जाता है। जैसे इसे जामरूल बोला जाता है, कहीं कहीं पे इसे जामबक भी बोला जाता है। और ये जो Rose Apple है वो गर्मी के दिनों में ही ज़्यादातर मिलते हैं मार्केट में। तो ये इस तरह से दिखने में होते हैं। इसके बीज जो है उसको हमें कट करके इसको हमें निकाल देना है। तो सबसे पहले हम इसको कट करेंगे। कट करने के बाद आप देख सकते हैं अंदर ये जो काले उसके बीज होते हैं या धागे, उसको हटा देना है। ये फल बहुत ठंडे होते हैं तो ये गर्मी में ज़्यादातर इसको बहुत ज़्यादा खा खाया जाता है, बहुत सेहतमंद है ये। तो इस तरह से मैंने सारे फ्रूट को कट किया है। अब इसको एक दो बार पानी से वॉश करके हमें इसका Juice बनाना है। तो मैंने इसको एक ग्राइंडिंग जार में इसको मिलाया है और ऊपर से हम इसमें आधा lemon juice मिलाएंगे, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसमें तीन से चार टेबलस्पून मैंने चीनी ऐड किया है और एक से दो पिंच हम नमक मिलाएंगे। काला नमक भी आप डाल सकते हैं, मैंने नॉर्मल नमक डाला है। यहाँ पर हम फ्रिज में जो ठंडा पानी होता है उसी को इस्तेमाल करेंगे। एक से डेढ़ गिलास पानी इसमें ऐड किया है, लगभग दो सौ से अढ़ाई सौ एम एल। पीसने के बाद ये इस तरह से बन जाता है। वैसे ये स्मूदी के तौर पे आप पीना चाहते हैं तो इसे बिना छाने ही पी सकते हैं, लेकिन वो मुंह में अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए मैं इसको छान के ही इसका Juice में इस्तेमाल करूँगी। इसी तरह स्ट्रेनर से हमें छान लेना है और ये एक बढ़िया से कांच के ग्लास में हम इसे सर्व करेंगे। तो ध्यान रखना है फ्रिज का ठंडा पानी है, मैंने इसमें मिलाकर इसको पीसा था, तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। और चाहे तो आप इसके अंदर ऊपर से आइस क्यूब भी मिलाकर इसको सर्व कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ठंडा ठंडा और बहुत ही टेस्टी बनता है ये Juice. आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, रेसिपी शेयर भी कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसे बना था। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.